नमस्कार दोस्तों, स्वाक्त आपका सल्मान खान की ईतके अवसर पर रिलीज होने वाली फिल्म किसी का वाई किसी की जान लित भिशन बोक्स पर पहिट हो गी कोदिट होगी या विचाhem बड़ीज की गाइनOb प्रूद में उनका एक extended cameo था जहां पर आयुष सर्मा का मतलब जबरदस्त रोल था सल्मान का भी रोल चाहता है तो कई वर्सों के बाद में सल्मान खान वापसी कर रहे हैं तो क्या सल्मान खान की वापसी सारुख खान की तरह होने वाली है इस परकार से पटान फिल्म के कले क्योंकि कई वर्सों के बाद में सल्मान कान आ रहें उनके परसंस को कि संग क्या काफी ज़्यादा है तो डेफिनेटली ओपनिंग अच्छे लेगी दो तीन दीन तक कलेक्सन बहुत जबर्दस्त आएगा उसके बाद में डिबेंड करेगा वर्ड ओप माउथ पर कि वर्ड कि एक्सराईब करते हों एक्सराइब करते हैं अभी तक जितने भी बड़े श्टार्स के साथ काम किया उनने वे उनके लिए अनल्की ही रही है चाहिए वो रादी शाम आप देख लीजिए रादी शाम बोक्स ऑपिसवर बुरुते से प्लॉप साबित हुई थी इसके लावा अभी जो सरकेस फिल्म आई थी रणवीर सिंग के साथ तो फिल्म भी बुरुते से पिट गई थी तो पुझा एगरे की जो भी फिल्में सब्सक्राइब की बचन बंडे बहुत बुरुद्र से प्लॉप साबित हुई थी आप जानते हैं अक्षय कुमार थे उसके बाद में उन्होंने सरकेस फिल्म के डायलोक्स लिखे थे और उन डायलोक्स की काफी मतलब बेजती बहुत ज्यादा अपमान से ना पड़ा था हैं किसी का बर देन और तो शोबन भाद करती हैं किसे की जानकी दो कम जोर कड़ी एक पुझा हेगडे और आप परहाध सामधी Не आगर भूंतीन ठीक्ता काम कर दिया है किहाने लिखे घंटा लेंगे और खिंच के ले जाएंगे और फिल्म को हिट भी करा देंगे लेकिन अगर उनसे स्क्रिप्ट लेवल पर कहानी के लेवल पर चूप हुई है तो फिर दोस्तों इस फिल्म का तो फिर क्या हो नहीं आप जानती है लेकिन इतना ते जरूर है कि फिल्म बॉक्स पर ओपनिंग जबरदस्त लेगी इसमें तो कोई शक वहली बात नज़र नहीं आ रहे दोस्तों आप इस बारे में क्या सोचते हैं कमेंट करके आप इसे बताएगा और चैनल पर अगर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब जरू कर लिजेगा नहीं बाद दोस्तों टेक केर जेहिंद वंदे मात्रम जेसी राम